हेलो एवरीवन, फिर से स्वागत है आपका हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों, अगर आप एक phone Pe यूज़र हैं तो यह वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। दोस्तों, phone Pe की तरफ से एक नया चार्ज लागू कर दिया गया है और यह चार्ज मेरे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा चार्ज है। तो आइए देख लेते हैं इस चार्ज के बारे में। लेकिन उससे पहले दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे ज़रूर क्लिक करिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसे ही new updates, tips and trick and unboxing की वीडियो मिलती रहती हैं। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले गाइस, आपका जो phone Pe का जो ऐप है उसको ओपन कर लेना है, जैसा कि आप डिस्प्ले पे देख रहे हैं। ओपन करने के बाद अब आपको माई मनी पे जाना है। माई मनी पे जाकर अब आपको phone पे वॉलेट पे क्लिक कर देना है। वहाँ पर क्लिक करने के बाद अब जो एंटर अमाउंट है, यहाँ पर आपको कुछ अमाउंट ले लेना है। जैसे मान लीजिए मैं सौ रुपया यहाँ पर ले लेता हूँ। मैंने हंड्रेड रुपये यहाँ पे एंटर किया, प्रोसीड टू टॉपअप पे क्लिक करता हूँ। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर तीन ऑप्शन देख सकते हैं, UPI, debit card and credit card. तो मैं क्रेडिट कार्ड पे क्लिक करता हूँ। अब देखिए गाइस, यहाँ पर नोट में लिखा हुआ है कि अब आपको क्रेडिट कार्ड से पैसे लोड करने पे दो परसेंट के चार्ज देने पड़ेंगे और ऊपर से जीएसटी भी इंक्लूड है। यानी अगर मैं सौ रुपया यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ तो मुझे मतलब मुझे सौ रुपये पे दो परसेंट एक्स्ट्रा पेमेंट करने होंगे। अगर यही अमाउंट मैं थोड़ा ज़्यादा लेता हूँ तो आप उसका देखिए अब क्या होता है। तो मैं बैक आता हूँ। अब यहाँ पे देखिए, मैं जैसे ले लेता हूँ दो सौ रुपये या फिर पाँच सौ रुपये मैं ले लेता हूँ। पाँच सौ जैसे लेता हूँ, अब देखिए वहाँ पर ये देखिए दस रुपये बत्तीस पैसे आ गए। तो यही वो अपडेट है। अब आप, आपको phone Pe के वॉलेट में पैसे ऐड करने पर अब आपको दो परसेंट का एक्स्ट्रा चार्ज देने पड़ेंगे। वीडियो पसंद आया हो सो प्लीज़ लाइक करिएगा और कुछ डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।